Hello students, good morning all of you. E tutorial Vinayak intermediate college खजुरहट अयोध्या में आपका स्वागत है। मैं Dayashankar Yadav class tenth subject biology में आज नेक्स्ट वीडियो लेकर के आया हूँ। जैसा कि इसके पहले आप लोग न्यूक्लिक अम्ल पढ़ चुके थे, आज हम लोग पढ़ेंगे न्यूक्लिक अम्ल के प्रकार, type of nucleic acid. Nucleic अम्ल मुख्यतया दो प्रकार के होते हैं, डीएनए, सेकंड है आरएनए। फर्स्ट है डीएनए। डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड या अम्ल भी कह सकते हैं। आरएनए का पूरा नाम राइबोन्यूक्लिक एसिड, राइबोन्यूक्लिक अम्ल। तो हाँ, हम लोग पढ़ेंगे डीएनए, डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। डीएनए की खोज सन अठारह सौ उनहत्तर में जर्मन रसायन शास्त्री फ्रेडरिक मिशर ने की। उन्होंने मानव कोशिका के केंद्रक से एक सफेद द्रव्य संश्लेषित किया एवं इसे न्यूक्लिन नाम दिया। अम्लीय प्रकृति तथा केंद्रक में उपस्थित होने के कारण इसे केंद्रक अम्ल या न्यूक्लिक एसिड कहा गया। डीएनए की अधिकांश मात्रा केंद्रक में होती है, यद्यपि कुछ मात्रा माइटोकॉन्ड्रिया एवं हरित लवक में भी मिलती है। सभी पादपों, जंतुओं तथा कुछ विषाणुओं में डीएनए द्विकुंडलित डबल हेलिकल होता है। तो आज बच्चों यहीं तक, इसके आगे हम लोग कल पढ़ेंगे डीएनए का स्ट्रक्चर, डीएनए की संरचना। Thank you.